सभी शिक्षक साथियों को मेरा नमस्कार। E-Education YouTube Channel में आप सभी का स्वागत है। आज हम ऑनलाइन CR कैसे भरेंगे उसके बारे में इस वीडियो में के माध्यम से आपको जानकारी देंगे। तो आपने देखा कि 5 मार्च 2022 को निदेशक माध्यमिक शिक्षा उत्तराखंड देहरादून द्वारा एक पत्र जारी किया गया। पत्र का जो हमारा विषय है वो है वार्षिक गोपनीय आख्या ऑनलाइन भरे जाने के संबंध में। इस पत्र के अनुसार प्रधानाचार्य राजकीय इंटर कॉलेज, प्रधान अध्यापक राजकीय उच्चतर माध्यमिक विद्यालय, प्रवक्ता एवं सहायक अध्यापक एलटी शैक्षणिक संवर्ग के कर्मियों को ऑनलाइन उनकी वार्षिक गोपनीय की जो डेटा है वो ऑनलाइन भरा जाना है। तो इस संबंध में आप देख रहे हैं कि हमारा जो पिछले साल का जो हमारा रिकॉर्ड है वो इस साल ऑनलाइन एसीआर के रूप में हमें स्कूल एजुकेशन पोर्टल में भरा जाना है। अब ये कैसे भरा जाएगा इसको हम यहाँ पे सीखते हैं। तो आप सबसे पहले इसको गूगल में या अपने मोबाइल फ़ोन पर आ, किसी भी ब्राउज़र में जाकर आप स्कूल एजुकेशन पोर्टल यहाँ पे खोल लेंगे तो ये इसका इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर आप अपनी आईडी डालेंगे, पोर्टल आईडी जो आपको पहले मिली हुई, जैसे मैं अपनी आईडी डाल रहा हूँ 116095 और जो आपको पासवर्ड पहले मिला होगा वो आप यहाँ पे एंट्री कर लेंगे। और यहाँ पे जाके हम एम्प्लॉय लिखेंगे और यहाँ पर हम ये कैप्चर कोड हम यहाँ पे डाल देंगे। ये कैप्चर कोड मैंने यहाँ पे डाला है। और मैं उन साथियों को यहाँ बताना चाहता हूँ जिनके पास पासवर्ड नहीं है तो वो जाकर अपने ब्लॉक जो कोऑर्डिनेटर है वहाँ से जाकर पासवर्ड रीसेट करा सकते हैं या वहाँ से पासवर्ड ले सकते हैं। अब आप देख रहे हैं जैसे ही मैंने अपना पासवर्ड डाला तो ये मेरा इंटरफेस खुल गया। यहाँ पे मेरा नाम आ रहा है और आप देख रहे हैं यहाँ पे प्रोफाइल आ रहा है और यहाँ पर ई लर्निंग आ रहा है और यहाँ पे एम्प्लॉय ACR आ रहा है। तो इसमें दो ऑप्शन है, एक ऑफिसर रिपोर्ट है और यहाँ पे ई फाइल ACR है, तो हमें ये वाला ऑप्शन चुनना होगा। जैसे ही मैं इसको क्लिक करूँगा तो आप देखेंगे यहाँ पे एक नया इंटरफेस खुल गया है। यहाँ पे लिखा है 2021-2022 गोपनीय आख्या भरे, तो यहाँ पे हमें गोपनीय आख्या भरनी है। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं प्रतिवेदक अधिकारी, उनका नाम इसमें डिफ़ॉल्ट अपने आप ही आ रहा है, प्रिंसिपल का नाम। यहाँ पे बाद में समीक्षा अधिकारी और स्वीकृत अधिकारी आएगा, जिसको आपको नहीं भरना है, आपको केवल ये वाला भरना है, प्रतिवेदक अधिकारी। अगर ये डिफ़ॉल्ट आ रहा है तो इसकी भी आपको आवश्यकता नहीं है और इसमें CR फॉर्म अपने आप ही यहाँ पे उसकी डेट अपने आप ही आ रही है। तो आप सबसे पहले इसको ओपन करेंगे। जब आप इसको क्लिक करेंगे यहाँ पे, जब ओपन करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पे चार चीजें आ रही हैं। गोपनीय आख्या आ रहा है, कार्यों का विवरण, पदों का विवरण और प्रतिवेदक अधिकारी। चार आपके पास यहाँ पर ये अलग अलग कैटेगरी आ गई है। तो पहली कैटेगरी में आप देख रहे हैं, आप अपना रिकॉर्ड यहाँ से चेक कर सकते हैं, कोई इसमें गलत चीज़ तो नहीं है। आपका मोबाइल नंबर, आपकी डेट ऑफ बर्थ, आपका पद या पोर्टल आईडी, किसी में अगर किसी प्रकार की कोई गलती एरर है तो आप उसको अपने ब्लॉक कोऑर्डिनेटर के पास जाकर इसको चेंज करा सकते हैं। उसके बाद आप देख रहे हैं यहाँ पे हमारा स्कूल का पूरा डेटा यहाँ पर आ रहा है कि मैंने कौन कौन सी एजुकेशन कौन कौन से सन में करी। अगर कहीं पे कोई त्रुटि यहाँ पर होती है तो आप संपर्क कर सकते हैं अपने ब्लॉक में जाकर। यहाँ पे आपको भरना होगा चिकित्सा का अवकाश। अगर पिछले वर्ष आपने कोई अवकाश लिया उसको यहाँ एंट्री कर सकते हैं, और सीसीएल के लिए, और उपार्जित अवकाश, विशेष अवकाश अगर आपने कोई लिया हो या अन्य विवरण कोई हो तो यहाँ पर आप उसको एंट्री कर सकते हो। मैंने इनमें से कोई नहीं लिया तो आप मैं इसमें कोई भी एंट्री नहीं करूंगा। अगर आप में से किसी ने लिया हो तो उसको यहाँ पर आप भर सकते हैं। इसको करने के बाद हम कार्यों का विवरण जो है यहाँ से हम नेक्स्ट सेक्शन में जाएंगे। अब आप देख रहे हैं यहाँ पे कार्यों का विवरण लिखा हुआ है कि आपने जो पिछला वर्ष था 2021-22 में विद्यालय स्तर पर क्या क्या कार्य किए या जिला स्तर पर क्या क्या कार्य किए, उनको आप यहाँ पे लिख सकते हैं। तो यहाँ पे डिफ़ॉल्ट इंग्लिश हो रखा है तो आप इंग्लिश में भी लिख सकते हैं और हिंदी में केवल यूनिकोड में आप लिखेंगे। अगर आप मोबाइल का इस्तेमाल करते हैं तो मोबाइल में आप स्पीकर ऑन करके बोल देंगे, वो यहाँ पे आप लिखता चला जाएगा। तो उसके लिए आपको पहले हिंदी सेलेक्ट करना होगा। मैंने पहले से ही कुछ लिखा हुआ था जो यहाँ पे आपको दिखा रहा हूँ। ये मैं यहाँ से इसको कॉपी करके यहीं पेस्ट कर देता हूँ। तो आप देखेंगे कि यहाँ पे मैंने पेस्ट किया, ये यूनिकोड में है और अभी चौरासी शब्द और बच रहे हैं, तो 500 शब्द तक आप इसमें लिख सकते हैं और जितने उसके जो शब्द बचेंगे वो यहाँ पे शो करेगा। तो 500 शब्द के अंदर अंदर आप इसको लिखिए। इसके बाद आपको परीक्षा फल 2021 और 22 में यहाँ पे एंट्री करना है और इसको लिखने के बाद आप सबसे पहले सेव करेंगे डेटा। अगर सेव नहीं करेंगे तो ये वाला डेटा सेव नहीं होगा। तो हम इसको सेव कर लेते हैं पहले। तो देखिए यहाँ पे ये ग्रीन टिक आ गया और ओके हो गया और इसको ओके कर लेंगे। एक चीज का ध्यान देंगे, यहाँ पे अगर स्लैश हम कोई शब्द स्लैश वाले कुछ अल्फा न्यूमेरिक अगर हम यहाँ पे कोई शब्द का यूज़ करेंगे हिंदी में तो वो उसको सेव नहीं करेगा, इसलिए इस चीज़ का ध्यान रखें। इसके बाद हम परीक्षा फल 2021-22 को यहाँ पर एंट्री करेंगे। ये जो फील्ड है यहाँ पे आपको कुछ करने की जरूरत नहीं है, आप ऐड न्यू पे जाएं। यहाँ पे आपके पास ये इंटरफेस आ रहा है, यहाँ पे परीक्षा का नाम, जैसे आपने बोर्ड परीक्षा, होम परीक्षा जो भी है, आप पहले बोर्ड का भर लीजिए, चाहे उसके बाद होम का। तो हम बोर्ड को टिक कर लेते हैं। कक्षा जैसे मैंने ट्वेल्थ क्लास में पढ़ाया है, सब्जेक्ट मैंने क्या पढ़ाया है, Economics। कितने बच्चे सम्मिलित हुए परीक्षा में, जैसे 53 सम्मिलित हुए और उत्तीर्ण हुए हमारे इसमें 49 उत्तीर्ण हुए। तो परसेंटेज ये अपने आप कैलकुलेट करेगा, 92.45 इसमें परसेंट आ गया है। तो यहाँ पे हमें फिर डेटा सुरक्षित करेंगे, सेव कर लेंगे। आप देखेंगे रिकॉर्ड सक्सेसफुली एडिट, ये हमारा सेव हो गया। अब यहाँ पे आप देखेंगे कि पदों का विवरण, इससे पहले गोपनीय आख्या हमने भरी, कार्यों का विवरण अपना भरा और पदों का विवरण आ रहा है। इसमें आपका पद यहाँ पे दिखा रहा है, लेक्चरर, स्कूल का नाम दिखा रहा है, कब से कब तक, प्रतिवेदक तारीख भी पूरा इसमें डिफॉल्ट अपने आप आ रहा है। अगर जिन स्कूलों का नहीं आ रहा वो यहाँ पे भर सकते हैं। प्रिंसिपल और प्रिंसिपल का नाम, ये सब कुछ अपने आप ही डिफॉल्ट इसमें आ गया है। जिन शिक्षकों का ये डिफॉल्ट नहीं आएगा तो वो उसको मैनुअली भर सकते हैं। इसके बाद इसमें एक नई चीज और आई है, घोषणा करना। जैसे दो इसमें घोषणा पत्र आए हुए हैं, एक तो आपकी प्रॉपर्टी के बारे में है, तो अगर आपने मेंशन किया है तो उसको यस करेंगे और फाइल इसमें अपलोड कर देंगे। ऐसी मेडिकल चेकअप के बारे जिनकी उम्र 50 साल से अधिक हो गई है, उनके पास अगर मेडिकल चेकअप उन्हें कराया है और उनके पास कोई सर्टिफिकेट अवेलेबल है तो यहाँ पे उसको अपलोड कर देंगे और डेट भी यहाँ पे डालेंगे। जिसके पास नहीं है वो उसको रहने देंगे और प्रीव्यू में जाकर अपना फॉर्म यहाँ पर चेक कर लेंगे। जैसे हम प्रीव्यू में जाएंगे तो आप देखेंगे कि जो भी मैंने अपनी इंफॉर्मेशन भरी वो सारी यहाँ पर आ गई है। ये आप देख रहे हैं यहाँ पर पूरी इंफॉर्मेशन आ गई है। ये मेरी शैक्षणिक योग्यता भी पूरी यहाँ पर आ गई है। उसके बाद आप देख रहे हैं कि अवकाशों का विवरण यहाँ पे दिया हुआ, मैंने कोई अवकाश नहीं लिया, ये आ गया। उसके बाद जो जो मैंने कार्य किए एक वर्ष में अपने विद्यालय स्तर पे या जिले स्तर पे या प्रदेश स्तर पे, वो यहाँ पर आ गए हैं। और उसके बाद आप देखेंगे यहाँ पे पदों का विवरण यहाँ पर आ गया है और यहाँ पर मेरा परीक्षा फल आ गया, क्योंकि मैंने एक ही रिकॉर्ड यहाँ पे भरा था तो एक और आ गया। अगर मैं गृह परीक्षा फल भरूंगा तो मैं यहाँ पे दोबारा करूंगा, उसके लिए मेरे को वापस बैक करके जाके दोबारा भरना होगा।
उसके बाद घोषणा पत्र मैंने अभी कोई इसमें अपलोड नहीं किया, तो ये यहाँ से मैं अगर फाइनल सबमिट करूँगा तो ये मेरा फाइनल सबमिट हो जाएगा। फाइनल सबमिट में जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो आपकी CR प्रतिवेदक अधिकारी के अप्रूवल के लिए फाइनल सबमिट हो जाएगी और प्रतिवेदक अधिकारी जब इसको अप्रूव कर देंगे तो आपको अपनी CR रिपोर्ट के आगे ग्रीन टिक लगा दिखाई देगा। अगर प्रतिवेदक अधिकारी के द्वारा आपकी CR रिपोर्ट को अप्रूव नहीं किया गया है तो उसके आगे पेंडिंग रेड निशान पर अंकित होगा। तो इस प्रकार आप अपनी CR को ऑनलाइन तरीके से इस वीडियो को देखकर आसानी से भर सकते हैं। अगर आपको यह वीडियो पसंद आता है तो आप उसको लाइक करिए, कमेंट और शेयर भी कर सकते हैं। इसके साथ आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। आने वाले समय पर विभागीय तथा शिक्षा से संबंधित जो भी नए वीडियो होंगे वो सबसे पहले आपको प्रेषित या शेयर करने का प्रयास किया जाएगा। तब तक के लिए धन्यवाद।